नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king। मैं हूं सोहन शर्मा और आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट जैसे पनीर टिक्का। तो चलिए शुरू करते हैं पनीर टिक्का बनाना बिना ओवन, बिना तंदूर, बिना स्टिक, बिना झंझट। ऐसे ही रेस्टोरेंट जैसे पनीर टिक्के बनाना आज मैं आपको बताऊंगा। आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा बनाने में और खाने में उतने ही स्वादिष्ट होंगे जितना कि आप रेस्टोरेंट वाले खाते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर and तक जरूर देखिए और पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि हमारी हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं पनीर टिक्का बनाना। सबसे पहले मैंने लिए है ये 500 ग्राम पनीर, आप कम भी ले सकते हैं। ये मोटे पीस में काट लिए मैंने, चौकोर पीस में काट लिए हैं और इस पनीर को मैंने एक चलनी में डाल के एक पतीले के ऊपर चलनी को रख दिया ताकि इसके अंदर जो पानी है वो निकल जाए। करीब 30 मिनट तक हम ऐसे रखेंगे। बाज़ार से जब हम पनीर लाते हैं तो इस तरीके से पानी में होती है, तो इसलिए पनीर के अंदर पानी होता है, तो इस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान। पनीर अगर आपने घर पे बनाया है ताज़ा तो कोई दिक्कत नहीं है, उसके अंदर पानी नहीं होगा, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। पनीर को पहले 30 मिनट तक ज़रूर इस तरीके से। तो चलिए सबसे पहले मैं तीन बड़े चम्मच बेसन ले रहा हूं एक बोल के अंदर। तीन बड़े चम्मच बेसन डाल लिया मैंने। उसके बाद मैं इसके अंदर आधा छोटी चम्मच नमक डाल रहा हूं, आप स्वाद अनुसार लीजिए। चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और चौथाई छोटी चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है। उसके बाद मैं एक चम्मच और आधा छोटी चम्मच, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहा हूँ, आप कम भी ले सकते हैं। और ये मैंने आधा छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर डाला है और ये मैंने भुना हुआ पीसा हुआ जीरा डाला है आधा चम्मच और ये मैंने चौथाई छोटी चम्मच काला नमक डाला है और ये मैं एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास एक चम्मच दरदरा कूट कूटा हुआ लहसुन था, एक छोटी चम्मच, वो मैंने डाल दिया उसका पेस्ट। और ये बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी मिर्ची एक छोटी चम्मच, ये भी मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ। और ये अदरक बिल्कुल बारीक काटनी है आपको, इसको आप कद्दूकस भी करके डाल सकते हैं, एक चम्मच ये मैंने इसके अंदर डाला है। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया एक चम्मच अच्छे से वॉश करके मैंने इसके अंदर डाला है। उसके बाद मैं दो बड़े चम्मच दही डाल रहा हूँ, ताज़ा फ्रेश दही लेना है आपको। अब मैं इसको अच्छी तरीके से मिला लेता हूँ इस पेस्ट को। देखिए जितना दही में मिलता है उतना दही में मिलाना है। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े आपको तो थोड़ा सा पानी डाल लेना है। ये थोड़ा गाढ़ा है तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल रहा हूँ, दो बड़े चम्मच करीब पानी डाला है मैंने और इसको मिला लेता हूँ। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है क्योंकि बाद में हमें दिक्कत हो जाएगी। इस पेस्ट को इतना गाढ़ा रखना है हमें, इससे ज़्यादा नरम हमें नहीं करना है। तो चलिए ये पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम हमारी पनीर को रखे हुए करीब आधा घंटा हो गया, इतना पानी देखिए निकल चुका है इस पनीर का। इसीलिए पनीर को रखना बहुत ज़रूरी है, पनीर को ड्राई रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बाद में हमें काफ़ी दिक्कत होती है। हम सेकेंगे तो भी दिक्कत होगी, तंदूर पे सेकेंगे तो भी दिक्कत होगी, ओवन में सेकेंगे तो भी दिक्कत होगी। तो अब हमें धीरे धीरे इसको पूरे मसाले को पनीर की चारों तरफ इस तरीके से लिपटा देना है। आप हाथ से भी आप इस मसाले को पनीर के चारों तरफ लिपटा सकते हैं। इस तरीके से आपको पनीर के चारों तरफ मसाला लगा देना है। इस तरीके से देखिए, आप हाथ से भी अच्छी तरीके से जहाँ जहाँ से आपको वाइट दिख रहा है वहाँ भी आपको पनीर का मसा ये जो मसाला है पनीर के ऊपर अच्छी तरह लगा देना है और इसे 30 मिनट रख देना है। आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन 30 मिनट रखना है, इसे रेस्ट देना है 30 मिनट के लिए। अब हमने सबसे पहले लिया बारीक कटा हुआ धनिया, उसके बाद मैंने दो प्याज को देखिए चौकोर पीसेस में काट लिया है और इसके स्लाइस मैंने अलग कर लिए हैं। इस तरीके से स्लाइस अलग कर लेना है। अदरक को मैंने लंबे लच्छे में काट लिया, शिमला मिर्ची को चौकोर पीस में काट लिया है और किसी को स्पाइसी अगर चाहिए तो आप दो तीन हरी मिर्ची के बीच में चीरा लगा लीजिए और एक टमाटर को भी मैंने चौकोर पीस में बीज निकाल कर काट लिया है। ये सब चीज़ें रेडी है आप। और उसके बाद मैंने फ्राई करने के लिए 250 ग्राम तेल लिया है। उस तेल को मैंने गैस पे चढ़ा दिया है, गैस को फुल आंच पे ऑन कर दिया है। इसको करीब 30 मिनट हो चुके हैं हमारे पनीर को रखे हुए, तो ये बिल्कुल तैयार है पनीर। अब हम इस पनीर को फ्राई कर लेते हैं। सुनिए, अगर आप फ्राई पसंद नहीं करते तो इसे आप तवे पे भी सेक सकते हैं, ओवन में भी सेक सकते हैं और तंदूर में भी सेक सकते हैं, स्टिक लगा के, जैसे पनीर टिक्के स्टिक लगा के सेके जाते हैं। लेकिन ये जो सिस्टम है ये बहुत ही इजी सिस्टम है और बहुत ही फटाफट बनता है। उसमें ज-, इसमें ज़्यादा झंझट नहीं है। आप एक बार बना के रख लीजिए, जैसे जैसे खाए गरम गरम देते रहिए। तो देखिए करीब तीन मिनट बाद मैं चम्मच से पलट रहा हूँ और गैस को कर देता हूँ मीडियम आंच पे। इतनी देर गैस तेज आंच पे था, अब मीडियम आंच पे हमें करीब दो तीन मिनट और इसे पकाना है। देखिए इस तरीके से पलटते रहना है बीच बीच में। और अब करीब तीन मिनट और हो चुके हैं, करीब छः मिनट लगे हैं इस पावे को मुझे फ्राई करने में। तो बिल्कुल ये फ्राई होके तैयार है। आप एक बोल के अंदर निकाल लीजिए और इसी तरीके से दूसरा स्टेप भी हम फ्राई कर लेंगे। आगे आपको देखना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आगे की जो स्टेप है वो बहुत ज़रूरी देखना आपको कि पनीर टिक्का कैसे बनाते हैं। अब दूसरा स्टेप भी मैं फ्राई कर लेता हूँ इसी तरीके से। पहले इस स्टेप को मैं डाल देता हूँ, दो तीन मिनट बाद चम्मच से हमें पलटना है, फिर गैस को मीडियम आंच पे कर देना है। पहले फुल आंच गैस पे अच्छा नहीं आए तेल में डालना है।
ज़्यादा ठंडा तेल में पनीर टिक्का नहीं डालना है, अच्छा तेल गर्म होना चाहिए, उसके अंदर डालना है। उसी तरीके से मैंने पनीर को फ्राई कर लिया। सारी पनीर बिल्कुल फ्राई होके बिल्कुल रेडी है। अब देखिए कितना इजी है। अब ये सारी फ्राई होगी। आप दिन भर में आप कभी भी ज़रूरत पड़े तब आप गर्मा गर्म खा सकते हैं। कैसे खा सकते हैं देखिए मैं अभी बताता हूँ आपको। बिल्कुल रेडी है सारे पनीर टिक्का बन के। और अब हमें क्या करना है, देखिए कितने सॉफ्ट, उतने ही सॉफ्ट होते हैं और वैसे ही बनते हैं और वैसा ही टेस्ट होता है। देखिए एक छोटा सा फ्राई पैन लिया, गैस के ऊपर चढ़ा दिया, गैस को मैंने तेज आंच पे ऑन कर दिया। उसके अंदर मैं एक छोटी चम्मच के करीब बटर डाला है। बटर जैसे ही गर्म हो गया उसके अंदर एक हरी मिर्ची डाल रहा हूँ। मैं थोड़ा थोड़ा बना रहा हूँ, एक हरी मिर्ची डाल रहा हूँ। जैसे जैसे खा रहे हैं वैसे वैसे बनाना है आपको। एक हरी मिर्ची डाली है, उसके तुरंत बाद मैंने प्याज के दो तीन स्लाइस डाल दिए, चार पाँच स्लाइस डाल दिए और शिमला मिर्ची के चार पाँच स्लाइस डाल दिए। और इसे थोड़ी देर तीस पैंतीस सेकेंड इस तरीके से मैं चलाता हूँ। और उसके बाद हमारे पास जो अदरक के लच्छे थे वो डाल देते हैं। दो चार जितने भी आपको पसंद हो, अगर पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। मसाले कम अगर पसंद है तो आप मसाले कम कर दीजिए, मिर्ची कम पसंद है तो मिर्ची कम कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं तीन पीस पनीर के डाल देता हूँ जो हमने फ्राई किए थे। अब इसे भी एक डेढ़ मिनट इस तरीके से हम चलाएंगे इस प्याज और शिमला मिर्ची के साथ, एक डेढ़ मिनट चलाएंगे। और अब हम इसके अंदर दो चुटकी काली मिर्च डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और दो ही चुटकी चाट मसाला पाउडर डाल देते हैं और इसे हम चलाएंगे। करीब दो मिनट लगते हैं इस फ्राई पैन के अंदर इस बड़े पनीर टिक्का को तैयार करने में हमें। तो देखिए इस तरीके से दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हमारे पास जो टमाटर कटे हुए थे चौकोर स्लाइस में, वो उसके दो पीस मैंने डाल दिए हैं। और हरा धनिया भी थोड़ा सा हम डाल देते हैं, बिल्कुल गर्मा गर्म है। और आप गैस को कर देते हैं हम बंद और इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लें। एकदम गर्मा गर्म है, जब मन करे तब बना के खाइए। चाहे आप बरसात के मौसम में बना के खाइए, चाहे ठंडी के मौसम में बना के खाइए, थोड़ा थोड़ा इसी तरीके से आप बना के गर्मा गर्म खाइए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। मसाले आप चाहे तो इसमें कम कर सकते हैं, पनीर आप घर में भी बना सकते हैं। उस पनीर बनाने का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसको आप पुदीने की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं उसके साथ भी, और ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। पुदीने का चटनी का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। और पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार आप सभी को मेरी तरफ।